का फिर से स्वागत है हमारे चैनल में long term shares LTS में। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। ये मेरी गुजारिश है। और यहाँ पे देखिए PPAP automotive limited, जिस स्टॉक के बारे में, जिस कंपनी के बारे में बात करेंगे, वो भी एक सज्जन हमारा जो मित्र हैं विजय वंदरवाला, मिस्टर विजय वंदरवाला साहब ने, ने रिक्वेस्ट किया था कि सर आप PPAP automotive limited share कैसा है। और डेफिनेटली ये कंपनी जब मैंने देखी तो मुझे लगा कि इस पे बनाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक्स पर तो मैं बनाता रहता हूँ, कभी कभी दो दो तीन तीन वीडियो, चार चार वीडियोस जाते हैं, चाहे yes bank हो चाहे idfc first bank हो, इन पे कई बार रिपीट होते रहते हैं हर कोई अगर ऐसी न्यूज़ आती है। लेकिन फ्रेश कंपनियों पे भी मैं welcome करता हूँ, अगर मुझे कोई अच्छी कंपनी लगती है या भविष्य में अगर अच्छा रिटर्न मिल सकता है या जिनका पास्ट में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, तो मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं उस कंपनी के बारे में पढ़ लिख के जितनी जानकारी हासिल कर सकता हूँ वो मैं दिखाने की कोशिश, आपको इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास करता हूँ। तो चलिए PPAP के ऑटोमोटिव के बारे में मैं कुछ जानकारी आपको देता हूँ कि देखिए आज है रविवार, आज मार्केट बंद है, लेकिन मई सत्रह जो इसकी लास्ट क्लोजिंग थी दो सौ अस्सी रुपये तीस पैसे पे भाव पे ट्रेड किया था बीएसई पे, और लो बनाया था इसने जो है ढाई सौ, दो सौ उनचास रुपये, लेकिन हाई छः सौ सत्तर रुपये था साल का। तो अपने ये हाई से एक साल के काफ़ी नीचे आ चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट है। और मैं बता दूं ऑटो एंसिलरीज से रिलेटेड ये कंपनी है, पार्ट्स वगैरह बनाती है, कंपोनेंट्स वगैरह। तो आगे मैं बताऊंगा, वेबसाइट पे भी चलेंगे। देखिए छः सौ बीस से यहाँ पे लगातार धीरे धीरे गिरावट हुई, इकट्ठा नहीं हुई, धीरे धीरे आता गया आता गया और फिर यहाँ पे आके इसने लो बनाया दो सौ उनतीस रुपये का। और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट लो करें बाइट। एनीवेज हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अभी इनके मार्च उन्नीस यानी क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अभी उपलब्ध नहीं है, नहीं अभी आए हैं, तो हम पहले का ही देख लेते हैं। देखिए सितंबर अठारह से दिसंबर अठारह के क्वार्टर में जहाँ पे नेट सेल्स में भी यहाँ पे इक्कीस परसेंट के आसपास गिरावट थी, वहीं नेट प्रॉफिट में भी अड़तालीस दशमलव छः तीन परसेंट की गिरावट थी और मार्जिन में भी यहाँ करीब तीन दशमलव तीन ज़ीरो परसेंट के आसपास यहाँ पे भी डाउन साइड है। लेकिन हम यहीं पे इनकी एनुअल भी देख लेते हैं। लेकिन जहाँ मार्च सत्रह से मार्च अठारह ईयर ऑन ईयर देखते हैं, क्योंकि अभी मार्च उन्नीस के नहीं आए हैं, नहीं तो हम मार्च अठारह से मार्च उन्नीस के कंपेयर करते हैं। तो चलिए हम पिछले साल का ही देख लेते हैं। तो यहाँ पे नेट सेल्स में तीन दशमलव नौ आठ परसेंट की अपसाइड है पिछले साल, और नेट प्रॉफिट में यहाँ पे चालीस दशमलव छः शून्य परसेंट की अपसाइड है, और मार्जिन में भी यहाँ पे तीन दशमलव आठ दो परसेंट की अपसाइड है, जो कि पिछले साल के अच्छे रिजल्ट्स थे। तो हमें वेट है, क्वार्टर फोर के भी देख लेते हैं, आ, आने दीजिए, फिर एक मैं वीडियो तब बनाऊंगा। तो फिलहाल हम आगे कंपनी क्या रणनीति होनी चाहिए उस पर हम बात करेंगे।
शेयर होल्डिंग पैटर्न में 64% प्रमोटर्स के पास है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। एफ आई आईज 8 हैं और इंडिविजुअल्स 22.38% की होल्डिंग बना रखी है और दो में अदर डी आई आईज भी इन्होंने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ की हुई है। और एक माइक्रो कैप कंपनी है, ऑटो एंसिलरीज प्राइवेट हाउस 1995 और दो तीन सौ बानवे करोड़ की माइक्रो कैप कंपनी है, जैसा कि हम यहाँ पे भी देख सकते हैं। आइए, दो सौ बानवे करोड़ माइक्रो कैप कंपनी और अट्ठाईस दशमलव एट नाइन परसेंट इनका जो है ई पी एस है अट्ठाईस रुपये और पी है नाइन पॉइंट सेवन ज़ीरो की, इंडस्ट्री पी है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स वन की, डिलीवरेबल है fifty nine point two eight percent, delivery अच्छी है और प्राइस टू बुक है वन पॉइंट फोर फाइव की, फेस वैल्यू अभी भी इनकी 10 की है। और <clears throat> सॉरी, अब हम जान लेते हैं कि कंपनी करती क्या है। PPAP commenced supplier supplies for the automotive businesses in 1985 with the launch of the first Maruti Suzuki cars in India under the Maruti brand name. Since then, the company has been associated with all the Japanese OEMs which are having operations in the Indian market. तो जब मारुती सुजुकी यहाँ पे लॉन्च हुई थी पहली दफ़ा, तो इस कंपनी को मारुती सुजुकी के पार्ट्स बनाने के लिए, जो पार्ट्स में क्या-क्या है हम आगे बात करेंगे, तब से ये मारुती सुजुकी के कंपोनेंट्स बना रही है। Today, PPAP's esteemed customers include some of the best automotive manufacturers in the Indian automotive market like Maruti Suzuki India Limited, Honda Cars India Limited, Toyota Kirloskar Motors, Nissan India, General Motors India, Tata, Mahindra and Mahindra and their associate companies. तो ये सारे इनके क्लाइंट्स हैं। अब मारुती सुजुकी के साथ-साथ इन कंपनियों के भी पार्ट्स बनाने लगी है। The company endeavors to delight its customers with the supply of defect-free products. Okay, that's great. The company also exports its parts to Thailand, Japan, Mexico and UK through its prestigious customers. तो इन, ये इन कंट्रीज़ में अपने पार्ट्स भी एक्सपोर्ट करती है, बेचती है। Over the years, PPAP has built a strong relationship with all its customers and has been regularly applauded for its superior performances. The company has been given recognition for the hard work that the entire team puts into the delight its customers. PPAP has been awarded the Best Vendor Awards year after year by its esteemed customers. चलिए, अच्छी बात है, अवार्ड वगैरह मिल चुका है और काफ़ी प्रतिष्ठित कंपनी है ये है। और पार्ट्स में देख लेते हैं, देखिए roof moulding, moulding windshield, glass run channel, trim door opening, and back door trunk seal, inner belt, door opening seal, outer belt, black bright, air spoiler, products made by joint venture company. तो ये गाड़ियों की अपर एंड इनर कंपोनेंट्स बनाती है और ये सारे इनके रहे प्रोडक्ट्स। तो ऑटो एंसिलरीज की एक ज़बरदस्त कंपनी, और जिस प्रकार से मिंडा इंडस्ट्री है, motherson sumi है, इवन एक कंपनी और है जमुना, जमुना ऑटो एंसिलरीज, वो भी एक बेहतरीन कंपनी है। लेकिन फ़िलहाल अभी मार्केट कैसा है कि पिछले कुछ सालों से चाहे टाटा मोटर्स हो, चाहे ashok leyland हो, ऑटो सेक्टर्स पे चाहे मारुती सुजुकी हो, हालांकि ये है कि मारुती सुजुकी एक बहुत अच्छी कंपनी है, भारत में उसका बहुत बड़ा बाज़ार है और उसके पार्ट्स अगर ये कंपनी बनाती है ppap, तो नो डाउट जैसे जैसे वो, उसकी डिमांड बढ़ेगी और ऑटो सेक्टर मेनली जब अच्छा करना शुरू करेंगे तो ये कंपनी भी प्रॉफिट में ज़बरदस्त आ जाएगी। और रही बात तो ऑटो सेक्टर ही धराशायी है एक दो साल से, तो मुझे लगता है कि ऑटो इंसुलेस पे भी ज़्यादा दबाव बना हुआ है। लेकिन आने वाले समय में जब इलेक्ट्रिक कार्स होंगे या इलेक्ट्रिक ऑटोज़ होंगे, जो भी होंगे बसेस वगैरह, तो जितने भी और कार्स में इन, इनकी डिमांड होगी, तो इन कंपनियों में ऑटो एंसिलरीज के जितने मैंने नाम गिनाए अभी, मिंडा हो, चाहे motherson sumi हो, चाहे जमुना हो, चाहे ppap ऑटोमोटिव हो, इन सब में, इन सब कंपनियों में जो आपको अच्छी लगे और जो आपको वैल्यूएशन के हिसाब से, क्योंकि अभी ये माइक्रो कैप कंपनी है, छोटी कंपनी है, और इसके हम ज़रा सेल्स ग्रोथ वगैरह देख लेते हैं। सेल्स ग्रोथ है फाइव इयर्स का twelve point seven two percent, E B, E B I T growth है sixty point nine four percent की, और आर ओ सी है eleven point four three percent की, आर ओ ई है इसका नाइन पॉइंट सिक्स फोर परसेंट की। तो इस तरीके से अगर हम इसके रिटर्न भी देखते हैं तो रिटर्न में यहाँ पे 10 सालों में 604% के एक ज़बरदस्त रिटर्न है, 5 सालों में 450% के आसपास के रिटर्न है, और 4 सालों में देखिए 189% के रिटर्न है, और 3 सालों में 86% के। लेकिन लगातार 2 सालों से लेकर 6 महीने तक यहाँ पे कोई रिटर्न नहीं है। जिन्होंने छः महीने या छः महीने पहले पैसे लगाए थे उनका भी 27% नेगेटिव है, लेकिन 3 मंथ्स में 6% का प्लस मंथ पॉजिटिव रिटर्न है, और 1 मंथ में 9.77 करीब 10% के आसपास नेगेटिव अगेन, लेकिन 1 वीक और 1 डे में 10% के आसपास का रिटर्न है। फाइनेंशियल ट्रेंड ऑब्वियसली नेगेटिव में है, इस वजह से रिटर्न भी उसी प्रकार के हैं।
तो रिटर्न जिस प्रकार से देखें पिछले तीन चार सालों में बेहतरीन रिटर्न इनके नहीं है। तो उम्मीद करते हैं कि जब ऑटो सेक्टर के अच्छे दिन आएंगे तो ये भी कंपनी अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। तो अगर आपको और भी जानना है तो ज़रूर आप इसकी वेबसाइट पर विज़िट कीजिए, जानिए इस कंपनी के बारे में, और चाहें तो अपने आप फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा करके अभी आप एक्यूमुलेट भी कर सकते हैं या कुछ बाइंग भी कर सकते हैं। लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इस स्टॉक पे ख़रीदने की सलाह वर्तमान स्थिति को देखते हुए जिस हिसाब से इनका फाइनेंशियल ट्रेड है, ट्रेंड है, मैं अभी इस पर रिकमेंड नहीं करता हूँ। Thank you for watching this video दोस्तों।